तो ये जो कहानी है ये ब्रह्मदेव यादव जी की है तो आप से गुजारिस है कि आप इस वीडियो को एंड तक देखिए अगर आप भी IBS जैसी समस्या से लंबे समय से परसान हैं तो इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिए मैं वीडियो की स्टार्टिंग में ही कुछ देखते हो लेकिन चैनल सब्सक्राइब नहीं करते हैं आप प्लीज चैनल को भी सब्सक्राइब करिए वीडियो को भी लाइक करिए और अगर इरिटेबल बाल सिंड्रोम जैसी समस्या से काफी सालों से अगर आप परसान है तो स्क्रीन पर दिये गए नमबर पर हमसे संपर्क करिए मात्र मंतली बेसेस के 300 रुपए महीने में हम आपका इलाज कम्प्लीट मुकमल कर देंगे क्योंकि आईबियस में किसी भी प्रकार की किसी भी मेडिसीन की जरूरत नहीं होती तो आप सबसे पहले इनकी कहानी सुनिए उसके बाद मैं वीडियो को एंड में औ और सारी जानकारी आपको एंड तक देता हूं लेकिन पहले इनकी सिंटम सुन लीजिएगा कि इनको एस्डिटी रहती थी, कौश्टी पेसन भी क्रॉनिक प्रॉब्लम थी, काम में मन नहीं लगता था, यह गुजरात में काम करते थे अपना काम चोल कर आकर घर पे बैठे ह और चार महिने का टाइम लेकर आये हैं, बहुत सारे डॉक्टर उसको दिखाया और यह जब मेरे पास आये थे तो इनको किसी भी प्रकार की कोई भी उमीद मुझसे नहीं थी, कि मैं भी इनको ठीक कर पाऊंगा, क्योंकि यह 25-26 डॉक्टर को अलड़ी यह दिखा चुके थ अलो, हलो सर, हाजी, नमस्कार, हाँ सर बोलिए, अपका नाम, ब्रहम देव कुमार यादव, यह ब्रहम, हाँ ब्रहम देव यादव, हाँ जी, तो यह बताओ, कब से परशान थे यह आई वी कहानी लेकर, क्या बोले सर, कह रहा हूँ कितने दिन से परशान थे आप इस अबी, तो मेरे को लगते है, सो परसंट चीग होगी है, सर, लेकिन थोड़ा खाना खाने बाद 10 में तक परशान नहीं रहता है, वो देरे-देरे उसको भी फिक्स कर देंगे, परसान नहीं हो, जो कुछ भी है भी, तो वेट वगारा भी गेन कराना है, लोग का वेट भी ब लिखाते है, गेस्ट्रो इंटरोजिस्ट, गेस्ट्रो इंटरोजिस्ट से गुजरात में दिखाया था, मतलब कितने डॉक्टर चेंज के ये चार साल में, बहुत सर, कम से कम तर 20-25 डॉक्टर चेंज कर दी है, जो मेरे पास भी जब आयोगे, तो उमीद नहीं होगी कि सहर जगा निराज मिली, पता नहीं ठीक होगा भी की नहीं इधर भी, पर मेरे को तो बहुत साही नहीं होगा तक कहीं ठीक कर पाएगा, जब सोचेंगे, इतना बहुत साही बात है, तो क्या लग रहा है, मतलब कि लोगों क्या कहना चाहते हो बस वो चीज बताओ, लोगों को तुम्हें यही कहना चाहता हूँ कि जो भी यह सेसलिटी आईबियस से परसान है, खासकर आईबियस को लेकर, क्यूंकि देखो और भी बीमारिया बहुत सारी है, उसके लिए डॉक्टर की ही ज़रूरत होती है, लेकिन आईबियस की कहानी जो है ना, उसका कराके परसान हो चुकी ह martial करते हैं और खूब बाई यहाई करते मिर्फ ठाशकी की खराबते हैं, परे पहले जो की यह सब चीज रहती हूं है, अब ने सर मेरे को तो कुछ नहीं है नीन बोर बोर आता है भूक बोर लगता है मतलब लगता है कुछ भी खालों लेकिन अभी कंट्रोल किया हूं थोड़ा आप कम खाने के लिए बोले हैं आप जैसा बोला हूं बस वैसा भी खाओ अभी उसमें एक्ष्टर चीजें मत बढ़ करोनीक तरीक दरहा पर इंगा tidak को जना हुदा तक एक जिन दूद्दिन मैं कांब करोनीक तरीके सराकरती थी और पेट नहीं हूता था सब्सक्राइब करता है बहुंता बंसक्या होते हैं सब को ही यही मन करता है कि खाना खाऊंगी एकदम मन नहीं कर रहा है लगातार वेट लॉस होता चला जाता इसी के बारे हम सोच सोच के सोच सोच के बिल्कुल हैरान परेसान हो चुकी होते हैं बहुत बूरी तरीके से किसी चीज़ को ले तरके, मेरा वेट लॉश हो गया, सैर कम मनलब क्या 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 किए, मतलब जैसे लोगों को, कितना वेट लॉश हुआ दा? 6-7 किलो तुम्हारा लॉस हो चुगा था तो चलो फिर भी यह कमी लॉस हुआ नहीं लोगों का 15-20-20 किलो लॉस हो जाता है बहुत बहुत लोगों जो क्रोनिक तरीके सा और बुरी प्रॉब्लम में फजाता है भी तो देखो अभी तुम्हारा चार साल था फिर भी अपने करानी पलती है उनको मोटिवेट एक्सा करना पलता है तब जाकर वो धीरे दीरे प्रिपेर हो पाते हैं इस चीश को लेकर तब जाकर वो तैयार होते हैं ट्रीट्मेंट पूरा तरीके से लेने के लिए लेकिन आपका क्या है भी चार साल था तो इतना प्रॉब्लम नहीं तीक है ना नि तो लोगों को रिजल्ट आने में लग लगवक दो मेना तीन मेहीना तक लग जाता है कि उनको ठीक होने में फिर भी आपको आज 17-18 दिन आप बता रहे थे ना कितना बता रहे थे आठारा दिन में आपको इतना रिलीफ मिल गया है कहां से बात कर रहे हो भई आप मैं जमुई विहार अच्छा जमुई विहार अजब भिहार से अच्छा चोलो ठीक है और क्या कहना चाहते हो मतलब घरवालों का क्या इ अच्छा जिए नहीं सकता है इतना जब दोक्तर से दिखवा दियें तो यह थोड़े ठीक पर पाएगा जो करना करो और यह बोरा तो तुम ठीक नहीं हो पाएगा जो होगा इसी तरह जी हो अच्छा घर वाली यह बात बोल रहे थे तो परिसान होगे तर चाह तो चाह ताल है कि हर वक्त जो 24 घंटा उल्जन बेचैनी रहा करती थी किसी काम में मन नहीं लगता था घर पर बैठे रहते थे तो इस इन सारी चीजों में कितना रिस्पॉंस है आपको काम धाम में मन लग रहा है हर चीज में अच्छा गूं अच्छा लगता है तो चीज बताई दो टाइम उसको मैंनेज कर रहे हो तो टाइम कर रहे हो हाँ सुबह च्छे होजे और रात को च्छे होजे अच्छा एक चीज ये बताओ मुझे आप घर वाले कितने पैसा लगा चुके होंगे इस चीज में तुम्हारे इतने दिन में बोलें ना दो यह तीन लाख रुपए लगाए और धाय तीन लाख रुपए का तुमको कोई बे प्रोड़क्ट का लिंक भी भेज देता हूं एमाजोन चला पाते होंगे नहीं तुम को मैं एक लिंक भी दे रहा हूं उस उस प्रोड़क्ट को मंगा लड़ीगे न वह तुमको और तेजी से हैलप करेका तुमहारे वेड गें होने में तुम्हारे डाइज़ेशन का और तीज इन प्रूव करने में ठीक है ना बाकिन नेक्ट मंत ना तुम्हारा कुछ दो ती सब्सक्राइब कोई बात नहीं है क्योंकि देखो बात तुम्हारी नहीं है दोस्त क्या था पता नहीं तुमने भेजा भी था कि नहीं भेजा था कि तुमने कोई कुछ लोग ऐसा करते हैं मेरे पास कुछ लोग करते हैं यहां पर दॉक्टर के पास जाएंगे दधस भी हजार खरच कर देते हैं लेकिन 200 रुपए मुझे देने के लिए ना नाटक करते हैं अब मुझे लगा था भाई तुम भी उनहीं में से वो लेकिन फिर भी मैंने कहा को तो दौसक आप सर्वाइब करने हैं नोइर वस्वास वाली बात नहीं उन्सवाइव को सबूसर के लिभांनों तुमारा नहीं ऐया है तक देक्षव दूनिया में क фак्ता गलाधी, किस तरीके के ओर दो एकॉत का नहीं ही झाये तुम है, क्या गुजर जाएगा मेरा बताओ तुम वो चीज तो तुमको समझना चाहिए ना कि यार अगला इंसान बहुत कम फीस में काम करता है मैंने साला इतने लोगों को दिया उसका इतना छोटा इमाउंट है चलो भेज दो दो क्या दिक्कत है भेज दो बिचारे के पास क्या फरक पलता है इतना लोगों ने लूटा बहुत जादा यह भी ठीक नहीं कर पाएगा यह भी दोस्तों मेरा वेश्ट जाएगा यह हो सकता है ना मैक्समम इससे जादा और क्या होगा लेकिन तुमने नहीं भेजे दुबारा तो मैंने कहा कोई बात नहीं यार बात कर लो बंदे स जो भी मुसीबत परसानिये ठीक कर दो पैसे नहीं देगा कम सकंदुआ यह देगा क्या बात कोई बात नहीं चलो मैने सकरते हैं उसको आप तो बहुत अच्छा काम कर रहें इसा काम की यह दूआ बहुत ज्यादा साब देते हैं और कोई देच है नहीं लेकिन आम तो आप तर जूब जाता हैं को बीदेट श ज्यासानिये जूआ एड़ें लगे आपो आपको बटू करनी हैं लेकिन जहीं धोड़ी बहुत धकत बटाथ खेक हो घो जो भी में दिक्कत अभी थोड़ी बहुत बची है, उसको लग के ना उसको पूरा खतम कर लो, ठीक है ना, अब ये मत करना की भाई, इतना, इसको जो भी एक्सपर्ट के राय की हिसाब से, जैसे कि मुझे इसके बारे में डीप में पता है, तो मेरे हिसाब से, अभी इसको ए अभी करते हैं तो अभी फिलाल, वगरा उठाने वाला काम मत करना, कितना दिन तो उठाने नहीं काम करना पड़ेगा अभी वजन वाला अभी एक दो महीने मत करो पहले जब मैं पूरा ठीक कर दूगा तुमको तो मैं खुद बोल दूगा कि भाई अब तुम पूरी नॉर्मल जिंदगी जी सकते हो अभी देखो तुमको चाय पीओ कोई दिक्क साल पहले जैसे थे तुम तुम खुद वो जबान से बोलो मैं यह बात क्यों बोल रहा हूंगी तुम नॉर्म ढूबे की नहीं हुए यह तुम खुद बोलो ना तुमको जो चीजे जितने भी सिंटम से कितने गाय बहु चुके हैं अभी तुम खुद बोल रहे हो 80-90 लोग कर दूंगा वो दुबारा ना तुमको भारीपन भी नहीं लगेगा ऐसे डिटी वेकार रहती थी तिक नहीं उस टाइम आपको उस समय एसे डिटी दिन भार रहती थी सरो धाकार मारते से नंपूरा मूं पेट का खाना मूं में आ जाता था अब अब क्या रहता है यह जब तो लगता है पेट में गैस बनता ही नहीं है चलो ठीक दोस्त बहुत तुम्हारा सुक्रिया फीड़बैक देने के लिए अगर मालो यह स्टोरी में लोगों को सुनाओ उनको सेर करें दो तुमको इससे कोई दिकत कोई दिकत नहीं सरो खुसी होगी इससे जानकर कि और 20-25 लोग 30 लोग अक्सर डेली कॉल करते मेरे पास कि सर मैं ठीक हो गया सर मुझे इतना रिलीफ हो गया सर यह चीज बेनिफिट हो गया सर मैं 50% ठीक हो गया सर मैं 50% ठीक हो गया सर मैं 50% ठीक हो गया लेकि बहुत सारे लोग यह भी बोल देते हैं कि सर नहीं जाने दीजे मे तो सुनाओंगा और अगर आप नहीं बूलते तो नहीं सुनाता ठीक है सर आप भी सजर कर दीजिए उसे कोई दिक्त नहीं है चलो ठीक है दोस्त परसान मत हो जो कुछ भी थोड़ी बहुत और दिक्कत बची है खतम हो जाएगे बिल्कुल टेंसर मतलो देखो डाक्टर के पा कर देते हैं पूरी जिंदगी भाई साफ पूरी अपनी पूरी जिंदगी खतम कर देते हैं एक दम हो जाएंगे ना दीरे दिरे तो में तुमारे गेंड करवा दूंगा परसान मत हो इसके लिए टेंसर मतलो बस कनेक्टेड रहना यह मत करना कि वह एकदम चलो ठीक हो गया थोड़ा मुझसे कनेक्टेड रहे तो वो सारी चीजें जो भी तुमको दिक्कत रहेंगे दीरे दीरे सब तुमारी रिजॉल्व करा देंगे पूरा कि कौन सरा यहां आगां कौन मैं मैं अलावाद से बात कर रहा हूं यूपी अधर पते बात मा कोई बात नहीं कभी आना मुलाकात कर ले ना कोई प्रोब्लम नहीं है हाँ सर उधर तो जाते ना सूरत तो उधर होके जाते हो लेकिन अब ट्रेंस उतर के थोड़ी मेरे पास आओगे नहीं मिलेगा टाइम तो जाएंगे सारी चलो ठीक है दोस्त तुम्हारा बहुत सुग्रियां बात करने के लिए तो दोस्तों आप सभी ने इनकी कहानी ध्यान स सुनी होगी मुझे उमीद है और आप सभी को समझ में भी आया होगा तो आप भी अगर इस समस्य से परसान हैं तो बिलकुल भी टेंसन लेने की घबराने की बात नहीं है आपका जितना भी पास्ट गया उसको जाने दीजिए आने वाला जो समय है आपका बिलकुल होगा अगर आप IBS से परसान हैं तो चाहे वो IBS C हो चाहे वो IBS D हो चाहे वो IBS M हो जिसे हम alternate कहते हैं किसी भी प्रकार का IBS हो बहुत ही जल्द वो खतम हो जाएगा इनको बहुत जबर जस्त बहुत ही कम टाइम में इनको result मिला यह अपने आपको बता रहे हैं कि यह पूर जरूर करें और स्क्रीन पर दिये गए नंबर पर हमसे संपर्क करें अगर आप किसी भी तरीके की IBS related, page related किसी भी समस्या को face कर रहे हैं तो मिलते हैं दोस्तों आपसे अगले वीडियम तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, जय हिंद